गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के मन से ये जो 4000 आवर वाच्टाइम का डर है ना ये दूर करने वाला हूँ आज का ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही जादा इंफर्मेटिव होने वाला है तो वीडियो में बने रहना लाश्ट तक हेलो गाइज मैं नामे आदश और आप देख रहे हैं आपका अपना टेक ब्रो यूटीब चैनल गाइज अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो लाइक करने के साथ साथ सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही साथ वो घंटी ही वाजा लेना जिससे डेली आपको इस चैनल पर ऐसे इंफर्मेटिव वीडियो मिलती रहेगी तो चलिए डाइडेक्ट वीडियो स्टार्ट करते हैं नो टाइम पास्ट नो टाइम वेस्ट अउनली टिक गाइस पता है आजकल आप बहुत सारे लोग यूटूब पर आना चाहते हैं और यूटूब पर काम करना चाहते हैं बट वो लोग सिर्फ इस 4000 घंटे वाच्ट टाइम रूल के वज़े से यूटूब पर नहीं आ रहे हैं क्योंकि उन्हें लगते है ये बहुत ही जड़ा टफ है मेरे से नहीं होगा बहुत टफ है यीचीज नहीं हो पाएगा एक साल में बहुत ज़्यादा है नहीं हो सकता लेकिन मुझे आप लोग ही एक बात बताओ अगर ये सच में इतना टफ होता तो क्या ये यूट्यूब का क्राइटेरिया होता चलो मान लेते हैं एक सेकंड के लिए कि ये सच में टफ है तो अगर यूट्यूब पे इतने तुच्छे मुच्छे creator success कर सकते हैं औ 365 दिन में complete करने का है सिर्फ एक साल में नहीं अब बहुत कोई बोलेंगे टेक ब्रो पागल हो गया क्या 365 दिन और एक साल में क्या अंतर है तो चलो अब मैं आपको एक दम अच्छे से समझाता हूं गाइस यूट्यूब आपको एक साल में नहीं 365 दिनों में ये criteria complete करने को ब 2023 को उनको ये criteria complete करना है और अगर ये criteria वो complete नहीं कर पाते हैं तो उनका YouTube चैनल खतम हो जायागा वो उन्होंने जितना काम किया उस चैनल पर वो सारा बरबाद हो जायागा तो नहीं ऐसा कुछ नहीं होता है होता है ऐसा है गाइस एक्चली ये 365 दिन वर्क ऐसे करता है जैसे आज 30 जनवरी 2022 को आप अपने YouTube चैनल पर काम स्टार्ट कर रहे हैं और आज 30 जनवरी 2022 को आपने YouTube चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया और उस वीडियो से आपके चैनल पर पांच घंटे का वाच टाइम और पांच सब्सक्राइबर्स इंक्रीज हुए ठीक है आप काम कर हो है रेगुलर काम कर रहे हो अपने चानल पर वीडियो अपलोड कर रहे हो सब कुछ कर रहे हो होते होते आतंने एक साल कंपलीट कर लिया आपने YouTube चैनल ने या तो अब आने वाले 31 जन्वरी को वो 5000 घंटे का watch time और 5 subscribers आपके चैनल से हट जाएंगे मतलब हटेंगे नहीं, count आप नहीं भी करवा सकते हो अब आने वाले कल 31 जन्वरी को अगर आप फिर से 10 घंटे का watch time और 10 subscribers increase कर लेते हो न तो वो 5 माइनस हुआ था, 10 यहाँ add होगा, तो वो मिलके भी आपके 4000 घंटे का watch time और 1 के subscribers कम्प्लीट हो सकते हैं तो इसी वज़े से 365 दिन यह आने वाले कोई भी 365 दिन आपके count होंगे, ऐसा नहीं है, आपको आज से आप काम स्टार्ट कर रहे हो, तो अगले 365 दिन में ही आपको करने हैं और वो आशान ऐसे हो जाता है न, जैसे आप YouTube पे regular काम करते रहोगे न, तो बीच में आपका एक नएक वीडियो वाइडल होई जाएगा, तो बिलकुल भी hard नहीं होता, यह 4000 घंटे का criteria, एकदम आशान है, आप काम करते रहोगे न, आपको पता चल जाएगा, यह सही में easy ह और मालो एक साल में नहीं हुआ, आप काम करना मच छोड़ो, क्योंकि आप regular हो एक साल से YouTube पे, आपको लाएगा complete नहीं हुआ अभी तक, अब आगे क्या होगा, तो ऐसे यह 365 दिन, कोई भी 365 दिन, अगर किसी भी 365 दिन के बीच में आपका यह period complete हो जाता है, 4000 घंटे watch time और one क subscribers का, तो कभी भी count हो जाएगा, ऐसा नहीं है, आज से उस date तक ही आपको complete करना है, इसलिए यह dare आप अपने मन से हटा लो, और YouTube पे आओ, काम करो अच्छे से, सब कोई एकदम आसानी से यह criteria complete कर सकते हैं, इसलिए अपने मन से यह dare हटा लो, और आराम से काम करो YouTube पे, और करके जरूर बताना, तो मैं next video में paper पे practically आप लोग को कर के लिखाऊंगा, मतलब बताऊंगा कि कैसे यह walk करता है, यह 365 दिन कैसे walk करता है, तो I hope आज का हमारा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर पसंद आया हो तो please एक like कर दे, share कर दे, और अगर अभी तक subscribe नही and keep inspiring everyone